नमस्कार, मैं प्रविन शर्मा आप सब का स्वागत करता हूं मेरे चैनल पर आज हम सीखेंगे दिलबर सौंग पे कुछ डांस टैप्स जिसमें मेरा साथ देंगे मनोज शर्मा लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो चलिए जल्दी से शरू कर लेते हैं इस वीडियो में हम दिलबर सोंग के सिर्फ स्टेप्स सिखाएंगे म्यूजिक के साथ स्टेप्स आप अलग वीडियो में देख पाएंगे जिसका लिंक इस वीडियो के साथ ही डिस्क्रिस्टिन बोक्स में दे दिया गया है आप वहाँ से उसे देखके इसके साथ प्रैक्टिस कर लेना क्योंकि इस वीडियो में अगर हम सोंग डालेंगे तो उसका कोपी राइट लगेगा और वो गाना फिर आप डाउनलोड नहीं कर पाएंगे जिससे आपको प्रैक्टिस करने में दिक्कत आएगी इसलिए हम स्टेप्स अलग कर रहे हैं डांस अलग कर रहे हैं ताकि आप स्टेप्स की वीडियो को डाउनलोड कर पाएं डांस की वीडियो डाउनलोड नहीं हो पाएगी क्योंकि उस पे कोपी राइट आएगा तो फर्स टेप में हाथ देखिए पहले फिंगर्ज को खोलके इदर से स्टार्ट करना है इसके साथ कमर कर देखिएंगे चेस्ट और हीप्स को एक साच लाएना है इसके बाद दूसरी तरफ 5-6-7-8 फिर से देखिए हाथ ऐसे अथेलियां बिलकुल सामने उंगलियां खुली हुई 1, 2, 2 तक लेके जाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इसके बाद हाथ वैसे ही दूसरा हाथ नोर्मल पाउं साइड में निकलना है 1, 2 पे वापस देखिए पाउं को बाहर निकालेंगे 1 पे बाहर, 2 पे फिर वापस 1, 2, फिर दूसरा हाथ 3, 4, 5, 6, तीन बार करना है 1, 2 इस तरफ, 3, 4 इस तरफ, 5, 6, इस तरफ देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, इसके बाद मुर्थी बंद, पीछे, 7, पाउं के पीछे पाउं फिर से देख लिजिए, 7, गर्दन भी लेके जाएंगे 7, 8 पे बापस चली पर दोनों स्टाप काउंटिंग पे कर लेते हैं Ready, start 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो next step में हाथ उपर पहले पीछे जाएंगे 1, 2, देखिए हलका साथ चेस्ट को फीछे लेके जाएंगे 1, 2, हाथ उपर से खुद के तरफ 1, 2, इसके बाद 3 पे पाउं दर 3 गर्दन, शोल्डर, पाउं तीनों चीज एक साथ 3, फिर दूसरा, 4 फिर से देखिए 1, 2, 3, 4 3 पे ये पाउं, 4 पे पाउं जब 4 पे पाउं आएगा तो उसकी 80 उठाके रखने हैं देखिए 3, 4, 80 उठाके इसके बाद इस तरफ सेम 5, 6, और 7, 8, वही स्टेप एक बार इसको काउंटिंग पर करते हैं Ready? स्टार्ट 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 Next Step आगे चलना है हाथ देखिए कैसे चोटी फिंगर को सामने निकालके पहले मुठी बन ऐसे फिर चोटी फिंगर को निकालेंगे 1, 2 2 पॉइंट एक पाउं से फिर से रेक लिजिए 1, 2 फिर दूसरा पाउं 3, 4 फिर से देखिए 1, 2 3, 4 इसके बाद दोनों हाथ 5 दो बाल चलाना है 5 शेक करना है 5 फिर 6 फिर से देखिए 1, 2 6 1, 2 3, 4 5, 6 इसके बाद 7 7 पे एक बार 7, 8 देखिए 7, 8 7 पे पाउं 7, 8 Ready? Start 1, 2 3, 4 5, 6 7, 8 तो next step में पहले पीछे चलना है देखिए एक पाउं पीछे निकाल लेंगे आप अपना left निकालना मैं अपना right निकालना हूं देखिए कैसे 1, 2 1 पे पीछे वाला पाउं 2 पे सामने वाला पाउं हाथ उपर से खुद की तरफ 1, 2 फिर सामने वाला पाउं पीछे 3, 4 वही फोर्मूला जो हमने 1, 2 में अपलाई गया था वही 3, 4 में करना पाउं का देखिए 1, 2 फिर सामने वाला पाउं 3, 4 एक बार देखते है 1, 2 3, 4 इसके बार वहीं पे रुके हाथ इदर से 5 पाउं बाहर 5 पाउं अदर 6 फिर से देखिए 5 6 सेम दूसरी साइड 7 8 एक बार 1, 2 8 करते हैं Ready? Start 1, 2 3, 4 5, 6 7, 8 Next step में पहले हाथ देख लीजिए हाथ एक नीचे एक खुद के तरफ 1 फिर 2 फिर 3 4 एक हाथ मीचे एक हाथ उपर 1 2 3 4 इसमें 2 पे नीचे बैठेंगे और 2 पे उपर उठना है पाउं को खोल के एक बार देखिए 1 2 3 4 पाउं देखिए 1 2 3 4 बोडी को पहले इदर फिर इदर फिर इदर किसी भी साइड करें आप अपने अकॉर्डिंग साइड कर लेना इसके बाद 4 पॉइंट पहले वाले रिपीट करने है कौन से वाले 1 2 3 4 एक बार पूरा स्टेप काउंटिंग पर करते हैं Ready स्टक 1 2 3 4 5 6 7 8 तो नेट्स स्टेप में हाथ इदर उपर क्रोस 1 फिर मिचे 2 पाउं दोपर चलाना है 1 2 इसके साथ हाथ 1 2 फिर 3 4 देखे 1 2 3 4 इसके बाद पीछे चलना है पहले हमने जो किया था स्टेप पाउं का बेसिक भी 5 6 हाथ घुमा के 5 6 5 7 8 एक बार 1 2 8 करते हैं Ready Start 1 2 3 4 5 6 7 8 तो next step में fingers को सामने पाउं को सामने निकालेंगे 2 पैंट 1 2 Knees को एक तरफ चलाना है घुटने को 1 2 1 2 फिर से देखिए 1 2 फिर दूसरा 3 4 फिर से देखिए 1 2 3 4 इसके बाद wave लेनी है 5 6 नीचे बैठना है 7 8 एक बार देखिए 1 2 पे पाउं फिर 3 4 फिर यहीं से हाथ खुले wave स्टार्ट करनी है 5 down 7 down चले के बार counting में करते हैं ready start 1 2 3 4 5 6 7 8 next step इसी step को repeat करना है लेकिन इसका 7 8 change कर देंगे देखे कैसे 1 2 1 2 3 4 5 6 अब उपर जाएंगे 7 8 side में देखे 7 8 एक बार यह भी counting पर करते हैं ready start 1 2 3 4 5 6 7 8 तो next step में 4 point पीचे चलना है देखे कैसे 1 2 3 4 इसके साथ हाथ खोलने हैं और chest को vibrate करना है हिलाना है 1 2 3 4 देखे 1 2 3 4 इसके बाद 5 पे पाँ आगे निकालके 5 देखे कमर कैसे आ रही है 5 6 7 8 4 point कमर चलाना सामने हाथ देखे 5 clap 7 clap देखे 5 हाथ आसे 5 6 7 8 next step same repeat करना है सामने की तरफ 1 2 3 4 5 6 7 8 चली बड़ काउंटिंग पर करते हैं दोनों steps ready start 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 6 9 11 6 11 12 12 12 13 14 15 15 15 16 15 15 15 16 16 16 16 16 16 16 15 15 16 16 16 16 16 17 18 17 17 18 18 20 18 19 19 19 30 3, 4, 5, 6, 7, 8 यही step आपने टू टाइम्स करना है इसके बाद फिर से repeat करेंगे 1, 2, 8 इसी को दो बार तो next step में पाउं आगे निकालके हाथ देखिए ऐसे अंदर की तरफ करने हाथ कलाई से घुमाएंगे कमर को सामने चलाएंगे हाथ को अंदर चलाएंगे देखिए कैसे 1, 2 1, 2 फिर दूसरा पाउं 3, 4 फिर से देखिए 1, 2 3, 4 इसके बाद हाथ उपर से chest पे से मीचे लेना हाथ 5, 6 उपर से देखिए 5, 6 मीचे फिर दूसरी साइड 7, 8 एक बार पूरा step काउंटिंग पे करते हैं Ready? Start 1, 2 3, 4 5, 6 7, 8 ये step भी आपने 2 times करना है इसी को 2 बार repeat करेंगे music के साथ तो आज की वीडियो में इतना ही next वीडियो में कुछ नए steps के साथ कुछ नए songs के साथ आपके सामने फिर उपस्तित होंगे जब तक के लिए नमस्कार